ओके, नेक्स्ट टॉपिक है हमारा strong field Stark effect in hydrogen. चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। A strong electric field for hydrogen atom is one for which, कब स्ट्रॉन्ग फील्ड माना जाएगा? प्रीवियस लेक्चर में देखा था कि कब वो वीक फील्ड माना जाएगा, जब जे एफ का वीक फील्ड के लिए कहा था, जब जे एफ का इंटरेक्शन जो है एल एस के इंटरेक्शन से कम हो जाए तो हम उसे कहते हैं वीक फील्ड। अब उल्टा होगा, अब interaction energy between J and F is greater than the energy between L and S. तो स्ट्रॉन्ग फील्ड कब माना जाएगा? जब जे और एफ का इंटरेक्शन जो है वो एल और एस के कपलिंग या उसके इंटरेक्शन से ज्यादा हो जाए, बिल्कुल प्रीवियस का उल्टा, जो वीक फील्ड था उसका उल्टा करना आपको, दैट्स it. तो for which the Stark splitting of energy level due to the field is greater than इस बार, और पहले क्या कहा था, फाइन स्ट्रक्चर स्प्लिटिंग ज्यादा होगी, स्टार्क स्प्लिटिंग कम होगी। इस बार क्या हो रहा है, स्टार्क स्प्लिटिंग ज्यादा होगी और फाइन स्ट्रक्चर स्प्लिटिंग कम होगी। That, uh, it is this strong field for which first order Stark effect in hydrogen has actually been observed. तो फर्स्ट ऑर्डर जो वीक फील्ड में कभी भी Hydrogen में first order Stark effect observe ही नहीं हुआ था, लेकिन स्ट्रॉन्ग फील्ड में, स्ट्रॉन्ग फील्ड में Hydrogen में स्टार्क इफेक्ट जो है वो ऑब्जर्व हुआ हुआ है। बस अब अपन को कुछ नहीं करना है। इन दिस कपलिंग एल और एस ब्रोक डाउन, एल और एस के बीच में क्योंकि कम होता है ना, इंटरेक्शन कम होता है, तो एल और एस की कपलिंग टूट जाती है। ओके, और ये सब कुछ एफ के अराउंड प्रिसिशन करने लगते हैं। अब स्ट्रॉन्ग फील्ड के अंदर अपन को करना क्या है, ये पैराग्राफ काम का नहीं है पर मैं पढ़ लेती हूँ। This, these two scientist even before the discovery of electron explain the first order Stark effect in hydrogen and ionized helium. This was taken, कोई मतलब नहीं है, बेकार का है, यूजलेस है ये वाला, मतलब अपने लिए यूजलेस है एग्जाम के पर्पज से, बाकी तो बहुत बड़ी बात है, इन दोनों साइंटिस्ट ने अपनी जान लगाई है, हमारे काम का नहीं है, हमें एग्जाम में लिख के नहीं आना है, ठीक है। The effect of a homogeneous electric field parallel to Z axis, तो सबसे पहले हम इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो लगाएँगे जेड एक्सिस में, on an electron moving in Kepler ellipse different from that magnetic field. एक न्यूक्लियस के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन जो है मान लीजिए इलिप्टिकल ऑर्बिट में मूव कर रहा है। अब हमने उसको मूव करवाते हुए एटम को रख दिया और जेड डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड लगा दी, ठीक है। होगा क्या, for the Kepler motion the centre of gravity of the electron average over its orbit does not coincide with the nucleus and thus form an electric dipole. ये चीज समझने की बात है, एक minute. The torque on the orbital dipole exert by the electric field causes a precession of the orbital about the Z axis. इतना बता देते हैं आपको।
देखो इसका रीजन बताती हूँ क्या कहना चाह रहा है यहाँ पे। ये यहाँ पे ये कहना चाह रहा है कि हमने इलेक्ट्रॉन को न्यूक्लियस के चारों तरफ सर्कुलर मोशन में नहीं माना, तो अगर इलिप्स में माना है, इलिप्टिकल ऑर्बिट जब भी होता है, तो ये देखो इलिप्टिकल ऑर्बिट है मान लीजिए, ठीक है, इलेक्ट्रॉन यहाँ पे है और इस तरह से घूम रहा है। हमें पता है न्यूक्लियस जो होता है, अगर इलेक्ट्रॉन चारों तरफ घूम रहा है इलिप्टिकल ऑर्बिट पे, तो न्यूक्लियस कहाँ पे होता है, फोकस पे होता है। तो एक फोकस यहाँ हो सकता है और या फिर फोकस यहाँ हो सकता है। तो ये दो पॉजिटिव बनाए हैं, दोनों में से कोई एक रख सकता है। अब क्योंकि कोई एक रख सकता है तो इसको हटा देते हैं। मान लीजिए हमारा न्यूक्लियस यहाँ पर रखा हुआ है, लेकिन जब इलेक्ट्रॉन जो होगा, इलेक्ट्रॉन का क्लाउड जो होगा, इलेक्ट्रॉन का एक सिंगल पार्टिकल तो नहीं होता, इलेक्ट्रॉन का क्लाउड होता है। इलेक्ट्रॉन का क्लाउड जो है वो पूरे इलिप्स में इस तरह से होता है, और अगर उसका सेंटर लोगे तो वो तो इलिप्स के सेंटर पे आएगा। तो इलिप्स के इलेक्ट्रॉन का यानी नेगेटिव चार्ज का सेंटर तो आ रहा है यहाँ पे, नेगेटिव चार्ज का सेंटर तो आ रहा है यहाँ पे, जब नेगेटिव चार्ज का सेंटर आ रहा है यहाँ पे, जबकि न्यूक्लियस का पॉजिटिव चार्ज आ रहा है यहाँ पे, तो ये दोनों मिलकर क्या बन गया, डाइपोल बन गया। अब अगर सर्कुलर ऑर्बिट में मूव करता तो क्या होता, सर्कुलर ऑर्बिट में मूव करता तो सेंटर पे ही न्यूक्लियस रहता और इलेक्ट्रॉन क्लाउड का जो सेंटर होता है, नेगेटिव चार्ज का जो सेंटर होता वो भी कहाँ पर आता, इसी पॉइंट पे आता। तो पॉजिटिव और नेगेटिव कैंसिल होकर न्यूट्रल बन जाता, पर अभी न्यूट्रल नहीं बनेगा, अभी क्या बनेगा, डाइपोल बनेगा। और किसी डाइपोल को जब इलेक्ट्रिक फील्ड में रखते हैं तो उस पर फोर्स लगता है, और फोर्स हमें पता है कितना, सॉरी फोर्स नहीं, उस पर टॉर्क लगता है। टॉर्क हमें पता होता है कितना होता है, P cross E, P E sine theta, जो कि आपने बीएससी में पढ़ रखा है। तो यहाँ पे डाइपोल मोमेंट है, उस पर इलेक्ट्रिक फील्ड लगेगी और उस पर टॉर्क लगेगा, और इस टॉर्क की वजह से, टॉर्क हमेशा क्या करता है, फोर्स तो किसी पार्टिकल को लीनियर मोशन देता है, टॉर्क क्या करता है, हमेशा उसको घुमाता है, रोटेट करता है। तो इस वजह से वो जो इलेक्ट्रॉन का ऑर्बिट है वो क्या करेगा, इस इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन के चारों तरफ प्रिसीशन करने लगेगा। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब मैं वापस पढ़ती हूँ ये वाली लाइन, रेड कलर के हाईलाइट से पढ़ते हैं। देखो, the effect of, of shit, C A naught E upon 2Z, C A naught E upon 2Z.